ट्वेंटी वन यानी कि इक्कीस, ठीक है, पेपर का इक्कीस क्वेश्चन नंबर पर हम पहुंच चुके हैं कि उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदु इतने और इतने को मिलाने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन में के अनुपात में विभाजित करता है। ये क्वेश्चन नंबर तीन में रखा जाता है, ठीक है, यानी क्वेश्चन नंबर तीन यानी कि तीन नंबर का क्वेश्चन ये हमें रखा जाता है और ये आपको मैक्सिमम 95% को देखने को मिलेगा। इससे रिलेटेड रिलेटेड ज़रूर आपको मिलेगा, ठीक है, रिलेटेड आपको इससे देखने को मिलेगा। और ये हमारा चैप्टर सात से हमें लिया गया, ठीक है, सात से लिया गया ये क्वेश्चन। तो इसमें दे रखा कि एक दो बिंदु हैं, ठीक है, दो बिंदु हैं ए ए बी, ठीक है, कोई दो बिंदु दे रखे हैं, कोई एक्स एक्स पर तो नहीं है, खैर, ठीक है, दे रखा है, ठीक है, मिलाने वाले अनुपात दे रखा है दो अनुपात तीन, ठीक है, यहाँ तक। तो ये हो गया हमारा एम टू कितना थ्री और एम वन यहाँ पर मान लिया कि M one two M two तीन, तो M one upon M two जो अनुपात दे रखा टू अनुपात तीन यहाँ पे दे रखा है, ठीक है, ये हमें दे रखा है। अब हमें क्या करना है कि जो हमारा सूत्र होता है, ठीक है, अनुपातिकता सूत्र होता है, उससे हमें करना है। तो अनुपातिक सूत्र मैंने यहाँ पर लिख रखा, आप इधर देख सकते हैं, ठीक है, तो आपको दिख रहा हो तो ये हमारा सूत्र है, ठीक है, इसे मैं बताता हूँ। तो हमारा क्या है, एक्स एम वन क्या है हमारा, एम वन क्या हमारा टू, ठीक है, एम वन टू है यहाँ पर, तो हम मान सकते हैं कि एम वन के अंदर हमारा टू गुणा और एक्स टू हमारा है तो एम वन हमारा टू हो गया और एक्स टू कितना है फोर, एक्स टू हमारा फोर, तो फोर प्लस एम टू तीन, X one minus one upon two plus three, यानी एम वन टू और एम टू थ्री। एक्स बराबर फोर की टू से गुणे करी एट और माइनस की वन से करी, माइनस वन की थ्री से करी तो माइनस का थ्री आएगा, यहाँ पर टू और थ्री कितना हो गया फाइव। तो आप लिख सकते हैं कि एट में से तीन गया five upon five divide one, तो एक्स बराबर कितना आ गया हमारा वन। यहाँ पर वाई वाला भी देखते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने गलत लिख दिया, ठीक है, यहाँ पर होता है वाई, तो एम वन बाई टू और एम टू बाई वन, ठीक है, तो एम वन कितना है टू गुणा बाई टू कितना माइनस तीन प्लस एम टू कितना तीन गुणा और बाई टू सात, तो एम वन टू प्लस तीन, ये हमारा बाई का चल रहा है, ठीक है, तो माइनस का सिक्स हो जाएगा, माइनस थ्री गुणा टू करेंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा, प्लस तीन सत्ते इक्कीस और टू प्लस फाइव, तो बाई बराबर कितना माइनस प्लस कितना होता माइनस, तो हम गए तो कितना बचेगा पंद्रह, इक्कीस में छः गए पंद्रह अपॉन पाँच, तो बाई बराबर कितना हो जाएगा पाँच ते पंद्रह, तो वाई बराबर कितना आ जाएगा तीन, वाई बराबर तीन, और यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा तीन, तो एक्स और कोमा क्या होगा वो क्या बिंदु होगा वाई कोमा तीन, यानी कि जो इसका मान होगा ये इसका मान एक आया और इसका मान तीन, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर अगला है बाईस।